विदेशियों की भीड़ से एक स्त्री आई और इस देश को कुछ ऐसे अपना गई, कुरीतियों से लड़ी, स्त्रियों की ताकत बनी, शिक्षित हो ये देश, ज्ञान का दिया भी जला गई। सफ़ेद वस्त्र में लिपटी उस साध्वी में इतनी ताकत थी कि भारतीय लोगों को भारतीयता सिखा गई। नमस्कार, Talking Pollitty में आपका स्वागत है। मेरा नाम है आकांक्षा राय और आज हम लोग डॉक्टर annie besant की biography कवर कर रहे हैं, जिनका मानना था कि जब कभी पुरुष और स्त्री में झगड़ा होता है तो जीत हमेशा स्त्री की होती है। शायद बापू की तरह वो भी मानती थी कि स्त्री अहिंसा और महाशक्ति का प्रतीक है। एनी का जन्म 1 अक्टूबर 1847 को London के कल्फम नामक जगह पर हुआ था। एनी एक British Irish महिला थी। उनके पिता का नाम विलियम हुड और माँ का नाम एमिली मॉरिस था। उनके पिता आयरलैंड के निवासी थे। विवाह से पहले annie besant का नाम एनी वुड था। जब एनी पाँच वर्ष की थी, उनके पिता का देहांत हो गया। परिवार चलाने के लिए एनी की माँ ने लड़कों के लिए छात्रावास यानी कि हॉस्टल खोला। मात्र 20 साल की उम्र में एनी का विवाह क्रिश्चियन प्रीस्ट फ्रैंक बेसेंट से हुआ और इसके बाद एनी ने दो बच्चों को जन्म दिया। एनी के पति कट्टर ईसाई थे, जबकि एनी धर्मनिरपेक्ष यानी कि सेक्युलर महिला थी। पति के साथ धार्मिक मतभेद के कारण दोनों को 1873 में कानूनी तौर पर अलग होना पड़ा। एनी की माँ ने उन्हें बहुत समझाया, कहा कि ऐसा ना कर, इससे हमारी बदनामी होगी। तब एनी ने कहा, माँ मैं तुम्हारे लिए जान दे सकती हूँ, लेकिन सत्य के साथ समझौता कभी नहीं कर सकती। सत्य की खोज मेरी वैसी ही रहेगी जैसी आज तक रही है। एक बार जब एनी की बेटी बहुत बीमार हो गई, तब वो ईश्वर में अश्रद्धा महसूस करने लगी। उन्होंने हाथ में क्लोरोफॉर्म की बोतल पकड़ी और आत्महत्या करने के लिए तैयार हो गई। उसी वक्त उनकी अंतरात्मा से आवाज़ आई, इनर वॉइस सुनाई पड़ी, ये तू क्या कर रही है? थोड़ा सा संकट क्या आ गया, तू इतनी निराश हो गई? तब उनकी श्रद्धा फिर से प्रकट हुई। अपने पति से अलग होने के बाद एनी ने लंबे समय से चली आ रही रिलीजियस बिलीफ्स और ट्रेडिशनल सोच पर भी कई सवाल खड़े किए। उन्होंने चर्च में काम करने के तरीकों और लोगों की ज़िंदगियों को बस में करने के बारे में लिखना शुरू किया। अब एनी एक फेमस स्पीकर और राइटर बन चुकी थी।
उनकी जान पहचान उस समय के ब्रिटिश सदन सदस्यों से हो गई थी। अब उनका पॉलिटिकल अप्रोच बढ़ गया था। 1875 न्यूयॉर्क में दो famous religious social workers madam H P Blavatsky और कर्नल एच एस ऑलकॉट ने मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की जिसका नाम था Theosophical society. Theosophical society ने न्यूयॉर्क के बाद दुनिया में अलग अलग जगह अपना रिलीजियस सेंटर खोला। उसी में उनका एक सेंटर London में खुला, जहाँ रहती थी annie besant. 1889 में एनी के लाइफ का डायरेक्शन ही बदल गया जब किसी ने उन्हें मैडम ब्लेवेट्सकी की एक बुक का एनालिसिस करने को कहा। बुक पढ़कर उन्हें लगा जैसे उन्हें आत्मज्ञान हो गया हो, उनकी आत्मा प्रकाश से भर गई हो, वो एनलाइटेंड हो गई हो। अब सब कुछ छोड़कर वो Theosophical society से जुड़ गई। दुनिया के प्राचीन धर्मों को फिर से उनके प्योर फॉर्म में स्टैब्लिश करना ही Theosophical society का एम था। एनी इससे बहुत प्रभावित हुई। जब एनी मैडम ब्लेवेट्सकी से मिली तो मैडम ब्लेवेट्सकी ने अपनी अंगूठी उन्हें पहना दी और Theosophical society के संचालन का सारा भार उन्हें सौंप दिया। 1882 में Theosophical society का headquarter भारत में Madras के Adyar नामक जगह को बनाया गया। Theosophical society के काम से ही एनी 18 नवंबर 1893 को भारत आई। यहाँ की गरीबी और बुरा हाल देखकर एनी का मन विद्रोह कर उठा। उन्हें लगा कि एक महान संस्कृति के उत्तराधिकारी, एक महान संस्कृति के मालिक पीड़ित और दलित अवस्था में जी रहे हैं। उन्हें बदलाव की ज़रूरत महसूस हुई। 1907 में एनी को Theosophical society का प्रेसिडेंट बना दिया गया और वे Adyar, जो कि Theosophical society का इंटरनेशनल headquarter था, वहाँ रहने आई और अंत तक वहीं रहीं। annie besant ने 1907 में वसंत प्रेस और थियोसॉफिकल पब्लिशिंग हाउस की स्थापना की। 1914 में उन्होंने Madras स्टैंडर्ड का नाम Madras स्टैंडर्ड नाम के एक न्यूज़पेपर को खरीदा और उसे न्यू इंडिया के नाम से निकाला। annie besant को यकीन हो गया था कि भारत पर भारतवासियों का अपना शासन जब तक नहीं होगा, इस देश के लिए प्रगति असंभव है। इसलिए सेल्फ रूल की डिमांड करने के लिए 1916 में उन्होंने Bal Gangadhar Tilak के साथ मिलकर Home rule league की स्थापना की, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट एनी की गतिविधियों से घबरा गई। न्यू इंडिया की जमानत जब्त कर दी गई और एनी को गिरफ्तार करके नज़रबंद कर दिया गया।
लोगों ने घोर विद्रोह किया। लोगों के विद्रोह की वजह से सरकार को तीन ही महीनों में annie besant को रिहा करना पड़ा। दिसंबर 1917 में annie besant ने इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष, फर्स्ट विमेन प्रेसिडेंट का पद संभाला। बनारस ने भी अपनी संस्कृति से एनी को खूब आकर्षित किया। यहाँ उन्हें भारत का आध्यात्मिक हृदय, स्पिरिचुअल हार्ट धड़कता महसूस हुआ। बनारस एनी का एक और कार्यक्षेत्र, वर्क स्टेशन बन गया। यहाँ आकर उन्हें शांति मिलती थी, इसलिए यहाँ के अपने आवास का नाम उन्होंने शांति कुंज रख दिया। एनी का मानना था कि भारत के विकास के लिए लोगों की शिक्षा और चरित्र निर्माण बेहद ज़रूरी है। उन्होंने एक ऐसे एजुकेशनल सिस्टम, शिक्षा प्रणाली का फ्रेमवर्क तैयार किया जो Indian life principles, western knowledge और साइंस का एक समन्वय, बैलेंस्ड मिक्सचर था। अपनी शिक्षा नीति के हिसाब से उन्होंने 1898 में ही बनारस में central hindu college की स्थापना कर दी थी। लेकिन जब Madan Mohan Malviya ने Banaras Hindu University की स्थापना करने का निश्चय किया, तब एनी ने 1913 में बेहद खुशी के साथ ये central hindu college महामना मालवीय जी को सौंप दिया। annie besant ने central hindu college को annie besant के central hindu college को केंद्र बनाकर मालवीय जी ने Banaras Hindu University का निर्माण किया। annie besant ने Madras में यंग मेंस इंडियन एसोसिएशन नाम का एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू किया। वहाँ उन्होंने गोखले हॉल बनवाया, जहाँ इंडियन यूथ को पार्लियामेंट्री सिस्टम से इंट्रोड्यूस कराने के लिए पार्लियामेंट के सेशंस का अभ्यास कराया। annie besant ने महिला आंदोलन को भी गति और दिशा प्रदान की। स्त्रियों को संगठित करने के लिए उन्होंने एक women's association की स्थापना भी की। महात्मा गांधी के भारतीय राष्ट्रीय मंच पर आने के बाद उनके और annie besant के बीच में मतभेद पैदा हुआ और annie besant धीरे-धीरे राजनीति से अलग हो गईं। शिक्षा और संस्कृति के क्षेत्र में उनके असाधारण योगदान के लिए Banaras Hindu University की ओर से 1921 में उन्हें डॉक्टरेट की उपाधि प्रदान की गई। 20 सितंबर 1933 Adyar Madras में एनी की मृत्यु हो गई। उनकी इच्छा के अनुसार उनकी अस्थियों को गंगा में प्रवाहित कर दिया गया। वो खुद गंगा थी जिसने London के कल्फम में जन्म लेकर वहाँ की धरती को पवित्र किया और अंततः अपने असली स्वरूप में समा गई।
ये थी मेरी छोटी सी कोशिश डॉक्टर annie besant की महान जीवनी और उनके व्यक्तित्व के बारे में थोड़ा सा कुछ कहने की। आपने डॉक्टर annie besant की ज़िंदगी से क्या सीखा, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं।